ओम शांती, आज 4 मई 2022 के साकार मधुर महवाक्य हैं, आज की मधुर मुडली में बाबा ने पवित्रता का महत्व समझाया, इस प्रामण जीवन का फाउडेशन पवित्रता है, सत्यूगी राज्ये में उच्पद पाने के लिए पवित्र जरूर बनना है, घर गरस्त में रहत सारे को याद नहीं करना, अगर कोई बच्चे शिरिमत पर पवित्र नहीं बनते, तो उन्हें बहुत सजाएं खाने पड़ेंगे, बाबा जब आते हैं, आत्माओं को याद दिलाते, कि बच्चे मुझे याद करू, मेरी याद से सारे दुख दूर हो जाएंगे, जो कुछ कुछ भी है, इश्वरिय सेवा में सफल करो, गाया जाता है, किसी की दबी रहेगी धूल में, किसी की राजा खाई, किसी की चोर लूट ले गए, तो किसी की आग जलाएं, सफलोगी उसकी, जो इश्वर अर्थ लगाएं, अपना सब कुछ सफल करना है, योग बलवे वो त ठाकत है, जिससे आत्मा पावन बनती है, हीरे जैसा बनती है, अगर कोई बच्चे शिरीमत पर पवित्र नहीं बनते, तो उन्हें धरम राज के डंड देखाने पड़ते हैं, इसलिए मन वचन कर्म से पवित्र बनना है, और सप्तिव की राज्ये में उचपत पाना है, सु धरम राज की सजाऊं से छूट जाएंगे, हीरे जैसा बनना है, तो ज्यान अम्रित पीयो, विश को छोड़ो। शिरिमत पर पवित्र बनो, तो धरम राज की सजाओं से छूट जाएंगे, कीरे जैसा बनना है, तो ग्यान अम्रित पियो, विश्क को छोड़ो. पुशन सत्यूगी पद का सारा मदार किस बात पर है? सत्यूगी पद का सारा मदार किस बात पर है? पवित्रता पर, तुमें याद में रहे, पवित्र जरूर बनना है, पवित्र बनने से सद्गती होगी, जो पवित्र नहीं बनते, वो सजा खाकर अपने धरम में चले जाते हैं, तुम भले घर में रहो, प्रंतु किसी देधारी को याद नहीं करो, पवित्र रहो तो उच्पद मिल जाएगा, पवित्र बनने से भविश्य में उच्पद मिल जाएगा, गीते तुम्हें पाके हमने जहां पालिया, ओम शांति, शिव भगवान वाज, और किसी को भी भगव पानी कहा जाता, एक मिराकार परम पिता परमात्मा को ही शिव बाबा कहा जाता है, वो है सब आत्माओं का बाप, पहले पहले निश्चे होना चाहिए, हम शिव बाबा के बच्चे जरूर है, दुख के समय कहते हैं, परमात्मा सहायता करो, रहम करो, ये भी नहीं जानते, ये हमारी आत्मा परमात्मा को याद करती है, एहम आत्मा का बाप वह है, इस समय सारी दुनिया पतित है, गाते हैं अम नीच पापी हैं, आप समपूरा निर्विकारी हो, पर तुफिर भी अपने को समझते नहीं, गाते हैं, लेकिन अपने को पतित समझते नहीं, बाबा सम चाते, जब तुम कहते हो भगवान, बाप एक है तो तुम सब आपस में भाई भाई हो गए, फिर शरीर के नाते सब भाई बहने ठेरे, शिव बाबा के बच्चे, फिर प्रजा पिता ब्रह्मा के बच्चे ठेरे, ये तुम्हारा बेहद का बाप teacher गुरु है, कहते हैं तुमे पतित नहीं बनाता हूं, मैं तो आया हूं पावन बनाने, अगर मेरी मत पर चलेंगे तो, यहां सब मनुष्य रावन मत पर हैं, सम्मे पाच विकार हैं, बाबा करते बच्चे अब निर्वीकारी बनो, श्री मत पे चलो, प्रंतो विकारों को छोड़ते ही नहीं, तो स्वरक क बालिक बनते नहीं, सब अजामिल जैसे पापी बन गए, रावन संप्रदाई हैं, यह शोक वाटिका है, कितना दुखी हैं, बाबा आकर फिर राम राज्य बनाते, तो तुम बच्चे जानते हो, यह सच्चा सच्चा युद्ध का मैदान है, गीता में भगवान कहते हैं, क एक्ट आत्मा करती हैं, हम आत्मा हैं, शरी धारण कर पार्ट बचाती हैं, प्रंतो मनुष्य आत्म अभिमानी के बदले, दे अभिमानी बन गए, अब बाबा कहते हैं, दे ही अभिमानी बनो, सोल कॉंशिस बनो, अपने को आत्मा समझो, सत्यों में आत्म अभिमानी रहते परमात्मा को नहीं जानते हैं यहां तुम देह अभिमानी हो परमात्मा को भी नहीं जानते हो इसलिए तुम्हारी दुर्गती हो गई अटेंशन देंगे दुर्गती का कारण कि हम परमात्मों को भी नहीं जानते और खुद को भी आत्मा नहीं समझते इसलिए दुर्गती हो गई दुर्गती को भी समझते नहीं जिनके पास धन बहुत है मैं तो समझते हम स्वरग में बैठे हैं बाबाँ के टी, सब गरीब बन चाते, किए विनाश होना है, विनाश होना तो अच्छा है ना, हम फिर मुक्ती धाम में चले जाएंगे, इसमें तो खुश होना चाहिए, तुम मरने के लिए तीयारी कर रहे हो, मनुषय तुम मरने से डरते हैं, मनुश्य मरने से डरते हैं तुम मरने के त्यारी कर रहे हो बाप तुमको बैकुंट में ले चलने के लायक बना रहे हैं पती तो पती दुनिया में ही जनम लेते रहते स्वर्गवासी कोई भी नहीं होते मूल बात बाबा केते पवित्र बनो पवित्र बनने बिगर, पवित्र दुनिया में चल नहीं सकेंगे पवित्रता पर ही अब लाउं पर मार पड़ती है विश्को अम्रित समझते बाबा केते ज्यान अम्रित से तुम्हें हीरे जैसा बनाता हूं फिर तुम विश्क खाकर कोडी जैसा क्यों बनते हो मैं तुम्हें हीरे जैसा बनाता हूं तुम विश्क खाकर कोडी जैसा क्यों बनते हो आदकल तुमने विश्क खाया अब मेरी आज्या मानो वे तो दरम राज के डंडे खाने पड़ेंगे लौकिक बाप भी कहते हैं बच्चे ऐसा काम नहीं करो जो कुल का नाम बदनाम हो बेहद का बाप कहते अगर काम चिता पर बैठे तो तुम्हारा मुग काला तो है और काला हो जाएगा काम चिता पर बैठे तो आत्मा और अधिक काली हो जाएगी अब तुम्हें ज्यान चिता पर बिठाई गोरा बनाते हैं काम चिता पर बैठने से स्वर्ग का मुं भी नहीं देख सकेंगे, इसने बाबा केते श्रीमत पे चलो, बाप तो बच्चों से बात करेंगे ना, बच्चे जानतें, बाप हमें स्वर्ग का वर्सा देने आए है, कल्यू गब पूरा होना है, तो बाबा की श्रीमत पर उनकी हीश सद्गती होगी जो श्रीमत पर चलेंगे उनकी सद्गती होगी पवित्र नहीं बनेंगे तो सजा खाकर अपनी धर्म में चले जाएंगे भारतवासी स्वर्ग वासी थे अब पतित बन गए स्वर्ग का पता ही नहीं तो बाब केती मेरी मत पर चल औरों की मत पर चल तुम विकार पर गए तुम मरे शिरीमत पे ना चल औरों की मत पे चले विकार में गए तो ये मरे फिर भले पिछाडी में स्वरग में आएंगे प्रंतुपद बहुत हलका पाएंगे अब जो साहुकार हैं वो गरीब बन जाते हैं जो यहां गरीब हैं वो साहुकार बनेंगे बाप गरीब निवाज है सारा मदार पवित्रता पर है बाबा के साथ योग लगाने से तुम पवित्र बन जाएंगे बाबा बच्चों को समझाते मैं तुम्हें राज्योग सिखाताऊं मैं घर बार निचुडाताऊं बहले घर में रहो प्रंतु विकार में बच्चाओ कोई भी देधारी को याद नी करो इस समय सब पतित है पुनर जनम लेते लेते अन्तिम जनम हो गया तुम सब पारवतियां हो तुम्हें अब अमर नाथ बाप अमर कथा सुना रहे हैं अमर पुरी का मालिक बनाने के लिए तो अब अमर नाथ बाप को याद करो याद से तुम्हारे विकरम बिनाश होंगे बाकि शिव शंकरवा पारवति कोई पहाडों पे नहीं बैठे हैं ये सब भक्ति मारग में कहा जाता आधा कल्प तुम बच्चे ढूंडते रहे अब बाबा केते मैं तुम्हें स्वर्ग में ले जाने आया हूँ सत्यूग में सुख ही सुख है मुख्य बात है पवित्र रहने की यहाँ जब बहुत अत्याचार करते हैं तो पाप का घड़ा भर जाता है और बिनाश होता है अब एक चनम पवित्र बनो तो पवित्र दुनिया के मालिक बन जाएंगे अब जो शिरीमत पर चले अगर कल्प पहले शिरीमत पर नहीं चले हैं तो अब भी नहीं चलेंगे नहीं पद पाएंगे एक बाप के तुम बच्चे हो तुम आपस में भाई भेहन हो गए प्रन्तु बाप का बनकर अगर गिरे तो और ही रसातल में चले जाएंगे और ही पापात्मा बन जाएंगे यह इश्वरी गवर्मेंट अगर मेरी मत पर पवित्र नहीं बने तो धरम राज दुआरा बहुत कड़ी सजा खानी पड़ेगी जनम जन्मांतर के जो पाप की है उन सब की सजा खाकर हिसाब किताब जुक्तू करना होगा या तो योगबल से विकर्मों को भस्म करना होगा या तो बहुत कड़ी सजा खानी पड़ेगी या तो योगबल से पापो को भास्म करना होगा, इतना शक्ति शाली योग करना होगा, या फिर कड़ी सजा खाने पड़ेगी, कितने ठेर भ्रमा कुमार कुमारिया हैं, सब पवित्र रहते हैं, भारत को स्वर्ग बनाते हैं, तुमों शिव शक्ति पांडव सेना, गोप गोपियां इसमें दोनों आजाते, भगवान तुमको पढ़ाते हैं, लक्षमी नाण को भगवती भगवान कहते, उनको जरूर भगवान नहीं वर्सा दिया होगा, भगवान आकर तुम्हें देवता बनाते हैं, सत्यों में यथा राजा रणी तथा प्रजा रहते, सब स्रेश्टा जारी थे, अब रावन राज्ये है, अगर राम राज्ये में चलना है, तो पवित्र बनू और राम की मत पर चलो, शिव बाबा की मत पर चलो, रावन की मत से तुम्हारी दुर्गती होती है, गाया जाता किसी की दबी रह दूल में सोना अधी जमीन में दिवारों में छिपाते हैं अचानक मरेंगे सब कुछ वहां ही रह जाएगा विनाश्टों हो नहीं है अर्थ कोई कादी जब होती तो चोर लोग भी बहुत निकल पड़ते अब धनी बाप आया है तुम्हें अपना बनाकर विश्व का मालिक ब बिल्कुल तमो प्रधान हो गए बाप को पहचानते नहीं बाब करते में पवित्र बनाने आया हूं अगर विकार में जाएंगे तो बड़ी कड़ी सजा खाने पड़ेगी बाबा का बनकर अगर विकारों में जाएंगे तो बड़ी कड़ी सजा खाने पड़ेगी मैं पवि तुम्हें स्वर्गवासी बनाने अगर विकार नहीं छोड़ेंगे तो धरम राजद्वारा बहुत मार खाएंगे बहुत मारे जाएंगे बहुत त्राही त्राही करनी पड़ेगी यह इंद्र सभा है कहानी है ना यह ज्ञान परियां थी किसी पतित को ले आई उनका वाइब पढ़ जाता है जो उन्हें लेकर आते हैं उनके उपर दोश पढ़ जाता बाबा तो जानते हैं फिर भी ले जाते हैं तो शिक्षा दी जाती है शुब बाबा को याद करने से आत्मा शुद्ध होती है अंजलाइन करेंगे आत्मा को शुद्ध करने का मात्रे कुपाई है बाबा की स्नेहे भरी याद, वायू मंदल में साइलेंस हो जाती है, आत्मा शुद्धो जाती है, वायू मंदल में साइलेंस हो जाती है, बाबा बैठ परीचे देते, मैं तुम्हारा बाप हूँ, पांजर वर्ष पहले माफिक, तुम्हें मनुष्य से देवता बनाने आया दार्णा के लिए सार पहले पॉइन्ट है, योग बल द्वारा, विकर्मू के सब हिसाब किताब चुक्तू कर आत्मा को शुद्ध और वायू मंदल को शांत बनाना है योग बल द्वारा विकर्मू के सभी साब किताब जुक्तू कर आत्मा को शुद्ध वायू मंदल को शांत बनाना है बाप की शिरिमत पर संपूरन पावन बनने की परतिज्या करनी है विकारों के वश होकर स्वर्ग की रचना में विघन रूप नहीं बनना है आज का वरदान मन बुद्धी की स्वच्चता द्वारा यथार्थ निर्णे करने वाले सफलता संपन्भव किसी भी कारे में सफलता तब प्राप्थ होती है जब समय पर बुद्धी यथार्थ निर्णे देती है लेकिन निर्णे शक्ती काम तब करती है जब मन बुद्धी स्वच्च हो कोई भी किचड़ा ना हो इसलिए योग अगनी द्वारा किचड़े को खतम कर बुद्धी को स्वच्च बनाओ योग अगनी द्वारा किचड़े को खतम कर बुद्धी को स्वच बनाओ किसी भी प्रकार की कमजोरी ये गंदगी है जरासा व्यत संकल भी किचड़ा है जब ये किचड़ा समाप्त हो तब बेफिक्र रहेंगे स्वच बुद्धी होने से हर कारे में सफलता प्राप्त होगी सरल शब्दों में अपनी मन बुद्धी को हम स्वच रखेंगे निरने यथार्थ होंगे तब सफलता मूरत बंचाएंगे स्लोगने सदा स्रेष्ट शुद संकल्प इमर्ज रहें मातेश्वरी जी के महवाक्य इस कल्यूगी संसार को ऐसार संसार कहते है क्यों कहते हैं क्योंकि इस दुनिया में कोई सार नहीं मारा कोई भी वस्तु में वो ताकत अत्वा सुक शांती पवित्रता नहीं इस स्रिष्टी पर कोई समय सुक शांती पवित्रता थी अभी वो नहीं है, क्योंकि हर एक में पाँच भूतों की परवेश्टा है, इसलिए स्रिष्टी को भै का सागर, अत्वा करम बंधन का सागर कहते हैं, इसमें हर एक डुखी हो, परमात्मा को पुकार रहे हैं, परमात्मा में भव सागर से पार करो, इससे सिद्ध है, जरूर क कोई अभ है, अर्थात निर्भेता का भी संसार है, जिसमें चलना चाहते हैं, इसलिए संसार को पाप का सागर कहते हैं, जिससे पार कर पुन्ने वाली दुनिया में चलना चाहते हैं, पाप की दुनिया से पुन्ने की दुनिया में जाना चाहते हैं, एक तरफ पुन्ने की दुनिया, एक तरफ पाप की दुनिया, एक तरफ सत्योगी सार वाली दुनिया, दूसरे तरफ कल्योगी ऐसार दुनिया, दोनों दुनियाई इस स्रिष्टी पर होती है, मनुश्य कहते हैं, है प्रभू, हम इस भाव सागर से उस पार ले चलो, उस पार का मतलब क्या है, ये तो हुआ मनश्यों का कहना, प्रंतु परमात्मा कहते बच्चों, सच्मु जहां सुक शांती है, दुख शांती से दूर है, उस दुनिया में मैं तुम्हें ले चलता हूं, जब तुम सुक चाहते हो, तो जरूर इस जीवन में होना चाहिए, और वो तो सत्योगी प्रंच के देवताओं की दुनिया थी, जहां सरवदा सुखी जीवन थी, उन देवताओं को अमर कहते थे, अब अमर का भी कोई अर्थ नहीं, ऐसे तो नहीं, देवताओं के आयू इतनी बड़ी थी, कि जो कभी मरते नहीं थे, अब ये कहना उनका रॉंग है, क्योंकि ऐस जनम, द्वापर से कल्यूप के अंत तक टोटल के जनम बदली कर 21 हुए और उतरती कलावाले 63 हुए, टोटल मनुष्य 84 जनम लेते हैं, बाकि जो मनुष्य समझते हैं, मनुष्य 84 लाख योनिया भोगते हैं, ये कहना भूल है, अगर मनुष्य अपनी योनी में सुख सकते हैं, तो फिर जनवर योनी में भोगने की जरुरती क्या है, बाकि टोटल स्रिष्टी पर जनवर पशु पक्षियादी 84 लाख योनियां हो सकती हैं, क्योंकि अनेक किसम की पैदाईस है, क्योंकि अनेक वराइटी है, लेकिन मनुष्य मनुष्य योनी में ही अपना मनुष्य योनी में आता है, मनुष्य को अपनी योनी में भोगना भोगनी पड़ती है, इसलिए उसे मनुष्य जीवन में सुख दुख की महसूसता होती है, ऐसे ही जानवर को भी अपनी योनी में सुख दुख भोगना है, मगर उनमें ये बुद्धी नहीं कि ये भोगना किस करम से हुई उनकी भोगना को भी मनुश्य फील करता है क्योंकि मनुश्य है बुद्धिवान पाकि ऐसे नहीं मनुश्य को 84 लाख योनिया भोगते हैं ये तो मनुश्य को ड्राने के लिए कह देते कि अगर गलत करम करोगे तो पश्योनी में जरम मिलेगा हम भी अब इस सं जीवन को पल्टाई पाप आत्मा से पुन्य आत्मा बन रहे हैं अपने जीवन को परिवर्तन कर फिर से हम पुन्य आत्मा बन रहे हैं आज हम याद रखेंगे कि मैं मन बुद्धी से सदा स्वच सफलता मूरत आत्मा हूं अटेंशन देंगे मन बुद्धी में जरा भी ऐस स्वच्चता ना हो और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्ञानमोती ये एक बहुत संस्कारितापूर्ण विडियो है जरूर देखें कोई भी मिस ना करें